हलो गाइस में नाम इस सनी और स्वागत करता हूं मेरे इस चैनल जिसके नाम है सिविल वोड्ड हलो लेर्णनर्स तो लास्ट लेक्चर में आपको मैंने बताया था स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस के बारे में मैंने उसके कुछ प्रभ्म्स कडाये लास्ट दो वीडियोस में अच जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वह ओट्वर्टेकिंग साइड डिस्टेंस तो overtaking side distance क्या है, उसका application कहा है, उसके formulas क्या है, इसमें एक value कैसे put करना है, मैं आपको सब बताने वाला हूँ, यह video थो बड़ा होने वाला है, लेकिन आपको कहीं और जाने की जरुवत नहीं पड़ेगी, मैं इधर ही सब आपको बता दूँगा, आपके concepts को clear कर दूँगा, आ आपको concept दे अच्छा दिंदे होगा, ठीक है, तो start करते है, तो अप समझते है, overtaking side distance है क्या, suppose, यह आपका load, यहाँ एक vehicle है, vehicle A, जो कि VA speed से बढ़ रहा है, आड़ा था, ठीक है, VA speed से, यहाँ एक vehicle है, B, जो कि इसी तरफ बढ़ रहा है, VB speed से, okay, तो RC, ठीक है, overtaking side distance है क्या, overtaking side distance is the minimum distance required by the driver of vehicle A, to safely overtake the vehicle B, मतलब क्या, जो कि overtaking vehicle है, उसके driver को, overtaking vehicle A, जो है, इसके driver को, जितना minimum distance चाहिए, safely vehicle B को overtake करने के लिए, उससे हम लोग, overtaking side distance करते है, overtaking side distance को, कभी-कभी passing side distance भी करते है, तो अगर question में, आपको passing side distance दिया हो, आप घबराना मत, उसका मतलब overtaking side distance ही होते है, तो अब, वो है क्या overtaking side distance है, थोड़ी में तो समझ लिया, अब इसको concept को समझते है, तो वेहिकल A, वेहिकल B को overtake करना चाहते है, वो होगा क्या, हैर सी एक assumption मानता है, वेहिकल A का speed जो है, वो वेहिकल B से ज्यादा है, डिजाइन करने हो, इससे आपका डिजाइन सेफ रहता है, पहले ही मान लेता है कि वेहिकल A, ज्यादे speed से आ रहता है, तब होता है क्या देखे, कैसे वो overtake करेगा, पहले वेहिकल A, t time पे, small t time पे, यहाँ पहुच जाएगा, जो वो overtake करने का सोचता है, जो यहाँ से यहाँ जो distance कवर करेगा, यहाँ से, यहाँ, ठीक है, यहाँ से यहाँ जो distance करे, small t time पे कर रहता है, इसी distance को हम लोग, d1 बोलता है, ठीक है, और वो किस speed से करेगा, यह assumption बानता है, vb, मतलब, जब वेहिकल A, वेहिकल B को overtake करना जाता है, तो वो पहले अपना speed, slow करता है, और इसके बढ़ावर कर लेता है, वेहिकल B के, ताकि उससे आसानी हो, overtake करने के लिए, तो वो t time, small t, यह small t, हम लोग overtaking side distance के लिए, 2 seconds मानते है, 2 seconds, okay, वह जितना time उसे, speed A से, vehicle A जो speed था पहले, vb होने में लगता है, उसे हम लोग 2 seconds मानते है, okay, अब देखो आप, यहां से यहां वो d1 distance कवर किया, अब क्या होता है, यहां से वो overtake करने, स्टार्ट करें, vehicle B को, suppose overtake करके वो यहां चला है, यहां वो चला है, vehicle A, वो capital T time में, इस position से, इस position को चला है, ठीक है, अब B, जो vehicle B है, वो इस capital T time में, वो भी कुछ move करेंगा, suppose वो यहां से, यहां पहुंच जाए, vehicle B, यहां से, वो यहां पहुंच गए, यह distance जाओ, वो covered की, vehicle B, उसे हम लोग B बोलते हैं, ठीक है, अब वो कितने time पे किया, vehicle B, कवर इस distance को, 20 capital T time पे किया, जब तक वो यहां से, यहां vehicle A पहुंचा, वो इतना cover किया, vehicle B ने, अब यह vehicle A का head जो था, वहां से इस distance को, हम लोग, S बोले में, S, फिर यहां से, इसके head के distance से, भी हम लोग, S बोले में, तो हम लोग क्या मान रहें, यह से, यहां से, यहां distance, जो था, हम लोग क्या मान रहें, यह distance, और यह distance, सेम है, यह vehicle A से vehicle B कर जो distance तब आले, और vehicle B से vehicle A के distance सेम रहें, यह लोग मान, अब, यह जो पूरा distance है, यहां से, यहां, यहां से, यहां से हम लोग, D2 बोलते हैं, D2, यह D1 था, यह, D2, तो वहिकल ए को कितना minimum distance लगा इसे overtake करने के लिए D1 प्रस D2 तो यह हमें निकालना था अब देखवा आप D1 और D2 हमें निकालने में काथा D1 की तात करता है D1 अब अब बच्मन में पादा था S is equals to speed into time अब दिस्टंस is equals to speed into time तो आप देखवा हम लोगो यह distance निकालना है D1 यह distance है किन तो इस कितने time में कर लोगो small t जो कि 2 seconds है और कितना speed में जाड़े हो यहां से वहां वह अपनी speed को reduce करके जाड़े कि speed में VB हम लोग माहते है VB speed में जागी तो क्या speed हो जागी सकी VB small t okay तो D1 क्या हुआ VB into t and VB is in km per hour जैसे हम लोग 5 by 18 से multiply करेंगे meter per second में change करने के लिए जैसे कि हम लोग stopping side distance में जाते हैं तो यह आपर D1 करेंगे अब D2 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 क्या हुआ D2 क्या हुआ B plus 2S इस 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 बड़ plus AS अब AS पुरा को आपर D2 माहन रहें लेकिन तो B plus 2S लिख सकता हूँए अब हब देखो B क्या है B is this distance जो वेहिकल B capital T time में cover किया है कि नहीं तो B हम लोग क्या लिख सकता हूँ B यह सेम फॉर्मूला B is the question VB यह VB speed से जा रहा है वेहिकल भी अपना ही speed से जा रहा है VB into capital T time में cover किया तो B is equals to VB into T clear तो B equals to VB into T हो गया अग S कैसे इनकाने में हम लोग अब यह देखते हैं बच्पन में हम लोग उने और एक फॉर्मूला पढ़ा था S is equals to VT स्कूल में पढ़ा था हम लोग ने D2 distance के लिए तो यह जो D2 distance है यहां से यहां इसके लिए हम लोग वह फॉर्मूला अपलाई करें तो क्या आउड़ा देखते हैं D2 equals to VT with VB VB T से काम ओढ़ा हा T capital T VB half A field capital T ठीक है तो D2 आपके यह हो जागा है VB इस पूर्म डिश्टन्स में तो speed VB से ही काम हो रहा Speed V यह कप था starting में इसके बाद speed V यह नही रहा इसके बाद VB speed से ही काम हो रहा है किन तो VB into T capital T VB को अब देखो V D को हम लोग क्या था V था V VB plus 2s यह था V plus 2s D2 को हम लोग यह भी लिख सकते है अब आप देखो V को हम लोग क्या लिख सकते है V equals to VB into T अब देखो यह VB into T यहां भी है यह और यह खड़िया रहा तो अब T यहां से हम लोग निकाल लेते है तो T is equals to क्या होगा Root 4 S by A Capital T वो कितना टाइम लिया वो आपका इस से निकर लेगा T is equals to root 4 S by A Clear तो T यहां क्या था आपका T वो टाइम है जब वेहिकल A Overtake X rate करता है यहां से और T time में यह पहले यह Adjoining lane में आ जाता है फिर वो अपने original lane में पहुंच जाता है इस overtake करके 530 A क्या है वो X rate करड़ है यहां पर यहां से यहां overtake करड़ है तब वो X rate करड़ है उसी acceleration को ही A कहँए and S is the spacing between the two vehicles right spacing between the two vehicles आपका T निकल जाएगा यहां से तो आपको T पता A आपका question में दिया रहेगा S आपको S जो कि आपके spacing है between the two vehicles इसे empirical formulas इंकाला जाते है इंका इंकाल फॉर्मुला जो IRC दिया है 0.7 VB speed of vehicle B plus L अब यह क्या है S is the spacing between the two vehicles 0.7 into VB plus L तो आप देखो अब हो क्या रहा है यहां vehicle A था spacing A और B का spacing को हम लोग S बोल रहे तो आप देखो यह B है ठीक है यहां से यहां तक S ठीक है भी S तो पहले हम लोग जानते है यह distance कितना है यह clear spacing between them how much तो यह देखो आप यह VB speed से आ रहा था है कि नहीं तो यह distance को हम लोग क्या लगते है distance is versus speed into time VB into time यह जो time है A और B A को यहां से यहां cover करने में इसे RC ने बोला है 0.7 seconds तो यहां से यहां का distance मिल गया हम लोग का यह है अब यह distance जो है यह कितना होग यह पुरा spacing था spacing is equal to this distance plus this distance तो यह distance कितना है length of the car तो यह है आपका length of the car यह होगी length of the car आपकी length of vehicle तो इसे length of vehicle को आप 6 meter मानोगी ठीक है first question में आपको 6 meter मानने अगर question में कुछ और दिया रहे तो आप 7 meter दिया रहे तो 7 meter मानने ऐसे आपको 6 meter याद रखने है ठीक है तो आप देखो आप यह 0.7 और यह VB इसे इन kilometer per hour तो इसे हम लोग meter per second में change करते है 5 by 18 into 6 meter यह ठीक है तो यह आजाएगी आपका 0.2 VB plus L इसे जब आप solve करोगे आपको 0.2 VB plus L तो S is equals to 0.2 VB plus L तो आप देखो नो निकालना क्या था overtaking side distance which is equals to D1 plus D2 तो D1 तो आपको इसे निकल जाएगा D1 का formula क्या रह यह इसे निकालने का formula यह है आपको वहिकल की B की speed दीड हैगी T आपको पता है 2 seconds ठीक है आप यह निकाल लोगा अब D2 D2 is B plus 2s okay B plus 2s तो B यहां से आपको मिल जाएगी B is VB into T यह T आपको यहां से मिल जाएगा यहां से T is equals to root 4s by A यहां से आपको मिल गया T B अब इसके लिए S चाहिए यह S आपको यहां से मिल जाएगी रेकिन S मिल गए आपको 0.2 VB plus length of the card तो आपको क्या मिल गया तो आपको B मिल गया B मिल गया S आपने निकाल ला फ़र यह भी मिल गया आपको B plus 2s आप लोग देख लेना समझने में हो सकता आपको पॉब्लम हो तो और एक बर रिपीट कर लेना शाब अब देखे आप मैं पूरा लिख देता हूँ और एक बर OSD overtaking side distance और passing side distance is equals to D1 plus D2 this D1 and this D2 D1 आपको कितना है 5 by 18 for changing in meter per second into speed of vehicle B क्योंकि vehicle A pass कर रहा लेकिन वह speed अपनी change कर लिया और small t time में small t कितना 2 seconds for overtaking side distance यह होग यह आपको D1 D2 D2 कितना था B plus 2s यह होग आपको D2 B निकालना है आपको 5 by 18 capital T आपको पता करना है capital T कैसे पता करना capital T is equals to root 4s by A सब मैंने आपको निकाल के दिखाया problem हो तो और एक बड़ देख लो 4s by A A is acceleration जो vehicle A ने किया उसे overtake करने के लिए vehicle B को s अब आपको s निकालना है तो s के लिए हम लोग ने derive किया 0.2 VB plus L L is length of the car यहां एक बात आप याद रखना इजर VB की value kilometer per r में put करनी है क्यों क्यों यह meter per second में ने change करना है क्योंकि यहां हम लोगों ने यहां meter per second में change करता है s into हुआ 0.2 VB plus V की value VB की value यहां kilometer per r में भढ़नी है यह सब जगह आपको change करना है यहां ठीक है तो अब B plus 2s B आपका निकल जागा T पता चल गया यहां से S पता चल गया यहां से 2s भिन कल गया तो D1 plus D2 निकल गया यह ता आपका जब road one way हो one way one way मतलब क्या one way हो one way मतलब क्या गाड़ी सिर्फ एक तरफ ही जा रही है दोनों वेहिकल इसे तरफ जा रहे थे अब अगर road two way है तो क्या हुआ two way मतलब यह road है vehicle यहां से यहां भी जाड़ी है दोनों वेहिकल यहां ही मुफ कर रहते हैं, और वेहिकल, कुछ वेहिकल यहां से यहां ब्यारी हैं, तब क्या होगा, उस केस में देखो, यह D1 प्लस D2 तो हो गई, प्लस एक वेहिकल जो यहां से आपके तरफ बल्डी है, वेहिकल यह तूवे के लिए मैं बतारों, यह तूवे रोड हो, वेहिकल यह वीजी स्पीट से आ रहे हो, ठीक है, तो उसके लिए एक डिस्टेंस एक्स्ट्रा पकड़ा जाया रहाएं, यह दिस्टेंस D3, D3 कितना होगा, D3 request to 5 by 18 into VC, वो कितना टाइम में कवर करेगा, वोई सेम टाइम कैपिटल टी, याद रखना हो, कैपिटल टी, यह हम लोग मान के चलते हैं, तो यह हो गया आपका D3, तो टूवे रोड होई तो क्या होगा, आपका, D1, D2, प्लस D3, ठीक है, D2, है होब आपको समझ आड़ा हो, तो अब, OSD, overtaking side distance, जो vehicle A के driver को चाहिए, safely vehicle B को cross करने के लिए, और साथ-साथ, टूवे में, ताकि इस से vehicle C के साथ उसका accident ना हो जाए, तो यह D3 डिशनस भी चाहिए, for safety, तो D1, प्लस D2, प्लस D3, D1, प्लस D2, यह से एम, यह कैसे निकले हा, यह से एम, से प्लसीजर, और D3 इस इकले हो, 5 by 18 into, जो opposite side से vehicle आड़ी है, उसका speed VC into capital T, यह, यह add हो जाएगा, तो आप question में देख लेना, आपको two way बोला गया है, यह one way, और two way बोला जाए, तो आपको D3 add करना पड़ेगा, clear, अब OSD का application समझ लेता है, हाने बोला था lecture थोड़ा बड़ा होगा, लेकिन आपको सब मिल जाएगा इसमें, तो आपको कहीं जाने वाज़रोत नहीं पड़ेगा, तो application देख लो, क्या application OSD का, देखो, जब हम लोग को road design करते हैं, हम लोग को एक overtaking zone provide करना पड़ता है, एक गाड़ी, दुसरे गाड़ी को overtake कर सके easily with safety, यह है आपका overtaking zone, तो यहाँ road की with, नहीं थी, यहाँ width बढ़ गए, तो width हमें बढ़ानी है, और कितने distance के लिए बढ़ानी है, जो यहां से, यहां का distance हुआ, उसको निकालने की काम आती है, OSD, क्या, तो यह इसको बोलते हैं, हम लोग overtaking zone, overtaking zone इसे कहते हैं, ठीक है, और इस distance को overtaking zone length or distance, ठीक है, मैं short में लिख रहाँ, आप notes बना रहे तो लिख लेना पूरा, overtaking zone length, तो O, Z, L जो है, वो कितना होगा, वो OSD के उपर depend करता है, यह जो पूरा length है, इसे कहते है, overtaking zone length, यह कितना होगा, वो आपका OSD के उपर depend करता है, अब क्यासे depend करता है, देखो, IRC, Indian Road Congress, तो Indian Road Congress ने कहा है, कि जो overtaking zone length होगी, overtaking zone distance और overtaking zone length जो होगी, वो desirable is 5 times of OSD, मतलब जो आपका OSD निकलेगा, overtaking side distance, उसका 5 times होगा, this is desirable, इसे याद रखना हो, यह desirable है, मतलब हम लोग चाहेंगे कि इतना तो हम लोग provide करे, desirable है, okay, 5 times of OSD हम लोग provide करना चाहेंगे, overtaking zone distance, अगर किसी वज़े से, हम लोग 5 OSD नहीं दे पाएं, जगह की कमिया या कोई और reason हो, तो minimum, हमें 3 times of OSD तो provide करना है, ऐसा IRC ने बोला है, तो 3 times of OSD is your minimum, this is the minimum which we need to provide in any case, this is minimum, okay, 3 times of OSD, तो यही overtaking zone distance जो है, जो ब्लोट को design कर रहें, तो वेहिकल को, एक दूसरे वेहिकल को overtake करने के लिए जगह देना पड़ता है, वो overtaking zone length था, वो overtaking zone length आपका overtaking side distance को पर different करता है, overtaking side distance for two-way हुआ तो आपका D1 plus D2 plus D3, बैना बता जहें, D1, D2, D3 कासे ने clear, और one way वा तो D1 plus D2 only clear, तो आज के lecture में हम लोग ने देखा OSD क्या है, उसे conceptually समझा, फिर उसके formula को derive किया, फिर उस पूरे formula को लिखा मैंने या आप लिख लेना, 2-way और one way के लिए different होता है, D1 plus D2 and for 2-way, D1 plus D2 plus D3, okay, और उसका application देखा, overtaking zone provide करने के लिए दिया जाता है, overtaking zone distance के desirable में 5 OSD, minimum is 3 OSD, overtaking zone distance के कुछ problem कराऊंगा, overtaking zone distance बिनकाल के दिखाऊंगा, I hope आपको समझ आया होगा, तो मैं अब चलता हूँ, अगर आपको मेरा पढ़ाना अच्छा लगा, और आपको लगता है मैं आपकी studies में आपको help कर सकता हूँ, तो चैनल को subscribe करना ना भूले, आफ वीडियो को देखते रहे, Thank You